आज हम बनाएंगे काना जी के लिए टोपी और बहुत ही आसान टोपी है बहुत चल्दी बन जाएगी इसके लिए मैं चाहिए पेपर का टुकड़ा थोड़ा सा ये मोटा हो ये मैंने कार्ड का टुकड़ा लिया हुआ है फेविकोल डेकोरेशन के लिए आप कुछ भी ले सक बना सकते हैं कैंची कुरेश्या और ऊन का टुकड़ा देखिए आपको जिस भी नंबर के काना जी के लिए टोपी बनानी है उनके आप सिरका नाप ले लिए उनके सिरके नाप से थोड़ी से बड़ी आप कार्ड़ बोर्ड के ऐसे टुकड़े ऐसे चौड़ाई में काट लेजिए और फिर इसे हम यहां पर गोद लगा के चिपकाएंगे इस ऐसे करके थोड़ा सा चिपका के से रखेंगे साइट रहता कि इस तरह से यह देखिए यह हमारा जो टुपी का जो रिंग है वह हमारी चिपक गई है देखिए अब एकदम सुग गई है अब यहां पर देखिए मैंने 5 इंच लंबे ओन के टुकड़े काट लिये हैं आप 5-6 इंच ले सकते हैं इस उनको हमको ऐसे डबल करना है और देखिए यह जो राउंड वाला हिस्सा है यह बाहर रहेगा इस तरह से यह देखिए यह राउंड वाला ऐसे रखेंगे और यहां पर इसके ब सब्सक्राइब करना है फिर दूसरा लेंगे इसे बराबर करेंगे एक बराबर आप चाहें तो दो और तीन का लगके भी ऊन के टुकड़े समें ले सकते हैं इस तरह से इसे आप कुरेशी की मदद से काफी रिंग छोटी है तो इसमें आप उंगली डालके नहीं कर सकते हैं तो आप उंगली से भी कर सकते हैं इस तरह से इसे टाइट करते जाना है पास में करते जाना है इस तरह से फिर अगला लेंगे इस तरह से इसे हाफ करेंगे और यह देखे इस तरह से लगाएंगे यह हिस्सा अपर अपनी तरफ होगा इसके बीच में से कुरेशी डालके ऐस इस तरह से तो ऐसे हम पूरी टोपी में से पास पास करते जाएंगे पूरी टोपी में इस तरह से कर लेंगे इस तरह से यह हमारी टोपी बन के त्यार हो गई है अब हमें इसे बंद करना है इससे हम सारे ओन को जो है उंगली साइसे पीछे की तरफ कर दिंगे इस तरह से जितना ओन है इस सब हम पीछे की तरफ कर लेंगे इस तरह से उंगली की साहिता से इस तरह से एक चीज का ध्यान रुखेगा कि आपके जो भी काना जी का अपनाप ले रही है उससे कम से कम 3-4 सैंटीमीटर यह जो टूपी जो आप यह राउंड बनाए यह थोड़ा सा ज्यादा रहे इस तरह से इस तरह से कर लेना है थोड़ा सा उंगली से अंदर की तरफ प लगा देंगे उन से उन लेंगे इस तरह से और थोड़ी दूर पर देखिए इस तरह से करके हम थोड़ी दूर पर यहां पर इससे इस तरह से पंद कर देंगे थोड़ा टाइट लेंगे इस तरह से लेके हां पर हम गाट लगा देंगे हमने गाट लगा दिया और यह जो एक्सट्रा उन्हें से हम नलेकर कर देंगे अ है न है एक्सट्रा से अन को दिया अब हम इसके यह थैंट यहाँ है फे फ्लावर्स रखें हमें डेकुरेशन वाले फ्लावर लगाएंगे इस पर फेविकॉल थोड़ा से गिरा लेंगे इस तरह से गिराने के बाद यह फ्लावर्स हम इस पर चिपका देंगे इस तरह से इस तरह से हम चिपका देंगे अब हम इसे थोड़े देर सूखने देंगे और सूखने बाद देखिए यह आपकी टोपी काना जी की तैयार है इतनी आसानी से बन गई है इतनी खुबसरे टोपी उमेदा आपको समझ में आया होगा और बहुत अच्छी लगिए अच्छी लग यह ओभी तैफ सबस्जे पाइब यद्टि में आया में आयाई झाल झाल